हेलो फ्रेंड्स, सो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे sanity testing के बारे में। तो जैसा कि थोड़ा sanity testing काफ़ी कंफ्यूजिंग टॉपिक है, कई सारे लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन रहता है, बहुत से लोगों को डाउट रहता है कि sanity testing क्या है, कैसे इसको परफॉर्म करते हैं, कब परफॉर्म करते हैं, ये सब चा आ, कई सारे क्वेश्चंस उनके माइंड में लर्क करते हैं। ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट लोगों का डिफरेंट डिफरेंट नज़रिया है, उनका व्यूज़ है और अलग अलग उनका आंसर भी है, तो इसलिए लोग बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं कि sanity testing क्या है। तो मैं इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाऊंगा कि sanity testing क्या होता है। ठीक है, तो sanity testing को समझने के लिए सबसे पहले टेस्टिंग का टाइमलाइन जानना बहुत ज़रूरी है। टाइमलाइन क्या होता है? सॉफ्टवेयर की इंडस्ट्री में कौन सी टेस्टिंग कब की जाती है, उसी को कहते हैं टेस्टिंग टाइमलाइन। तो सबसे पहले मैं आपको डायग्राम के साथ टेस्टिंग टाइमलाइन बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि टेस्टिंग टाइमलाइन क्या होता है। तब आपको sanity testing बहुत ही अच्छे से एकदम डीपली समझ में आएगा। जो भी हमारे फ्रेशर हैं और एक्सपीरियंस बंदे हैं जिनको भी थोड़ा कंफ्यूजन है, उनको उनका भी डाउट जो है हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो sanity testing को स्टार्ट करने से पहले बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चंस मैंने अपने माइंड से यहां पर ऑर्गेनाइज करा है, ठीक है, एक एक करके। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन से कि sanity testing का जो इंट्रोडक्शन है वो क्या होगा उसके बारे में देखेंगे। फिर कब हम sanity testing perform करते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर के प्रोडक्ट पे या बिल्ड पे, उसके बारे में जानेंगे। हमें इसकी ज़रूरत क्यों है और इसका कंपेयर स्मोक टेस्टिंग से क्यों करते हैं। ठीक है, ये भी क्वेश्चन हो सकता है। फिर हम पांचवा नंबर भी क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर हम देखेंगे कि sanity testing जो है हमें आ, कब परफॉर्म करनी होती है, कब हम इसको परफॉर्म करते हैं। अच्छा, sanity testing का जो डिफरेंट है रिग्रेशन के साथ वो भी देखेंगे, एडवांटेज डिसएडवांटेज के बारे में भी जानेंगे और सबसेट ऑफ रिग्रेशन क्यों है, क्यों कहते हैं, वो भी इसके बारे में जानेंगे। कौन सी टीम करती है, क्या इसके इसके लिए भी अलग से टीम है, इसके बारे में भी हम जानेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन से समझते हैं sanity testing का जो सही मीनिंग हो, डेफिनेशन हो, वो क्या होना चाहिए। ठीक है, तो नॉर्मल जो डे टू डे लाइफ में सैनिटी का जो आ, मतलब होता है, जो नेचुरल मीनिंग होता है, वो होता है स्टेट ऑफ हेल्दी माइंड। ठीक है, किसी चीज़ को सही रखना, ठीक है, मतलब वो सही है, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, that means वो हेल्दी माइंड है। पर किसी प्रोडक्ट पे अगर हम sanity testing का डिफाइन या डेफिनेशन लगाते हैं तो that means किसी प्रोडक्ट को टेस्ट या रिव्यू करना कि वो सही है या नहीं। ठीक है, पर वही sanity testing अगर किसी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के टर्म में अगर हम ले लेते हैं तो उसका म, उसका जो मतलब होता है कि sanity testing मीन्स या रेफर, ठीक है, क्या करता है, एनालाइज और टेस्ट। मतलब या तो रिव्यू का काम होता है, या तो टेस्ट का काम होता है, या तो एनालाइज का काम होता है। तो sanity testing एक ऐसा तरीका है टेस्ट करने का जिसमें सॉफ्टवेयर को हम एनालाइज करते हैं, टेस्ट करते हैं। कब? After modification. मतलब टेस्टिंग तो कई सारे होते हैं, लेकिन sanity testing कब होता है? एक बना बनाया सॉफ्टवेयर है, उसमें मॉडिफिकेशन हुआ हो, या तो क्लाइंट का रिक्वायरमेंट हो, या तो कोड में कुछ चेंज किए गए हो, या एक्स्ट्रा कुछ कोड ऐड किए गए हो। तो sanity testing हम उसी लिए परफॉर्म करते हैं कि जो कोड में चेंजेस हुए हैं उसका इंपैक्ट चेक करने के लिए हम sanity testing परफॉर्म करते हैं, ठीक है। बस ये एक डेफिनेशन है, आगे बहुत कुछ है जानने के लिए, पहले आप इतना समझें। ये कभी भी टेस्टिंग कब कब होता है? ये testing after modification of any software build या सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट, ठीक है। तो sanity testing जो है रिग्रेशन का पार्ट है, ठीक है, पार्ट ऑफ रिग्रेशन। और रिग्रेशन क्या होता है? ये भी एक ऐसा टेस्टिंग है जो मॉडिफिकेशन पर किया जाता है। तो मैंने एक क्वेश्चन ऊपर से नोट करा है कि रिग्रेशन में और सैनिटी में हम डिफरेंस जानेंगे, ठीक है। रिग्रेशन और सैनिटी दोनों सेम है, पर डिफरेंस क्या है वो भी हम जानेंगे, ठीक है। पर इतना जाने कि जो sanity testing है आफ्टर मॉडिफिकेशन we check, ठीक है। टेस्ट और एनालाइज का काम कब होता है? जब किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर हम चेंज या बिल्ड उसको हम चेंज करते हैं या ऐड करते हैं कोई नया फंक्शनैलिटी, तो sanity testing परफॉर्म की जाती है, ठीक है। अब हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है कि sanity testing कब परफॉर्म की जाती है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि sanity testing परफॉर्म कब की जाती है। तो इसी में हम जानेंगे टाइमलाइन, कि टाइमलाइन क्या है किसी भी टेस्टिंग का। कई सारे टेस्टिंग परफॉर्म किए जाते हैं सॉफ्टवेयर की इंडस्ट्री में, like unit testing, integration testing, smoke testing, functional testing, ठीक है, regression testing, ad hoc testing, sanity testing, monkey, gorilla, alpha, beta, बहुत सारे टेस्टिंग्स हैं, ठीक है। तो पहले हम टाइमलाइन जानते हैं, ठीक है। यूएटी टेस्टिंग भी है, प्रोडक्शन भी है, बहुत सारी चीजें हैं। तो पहले टाइमलाइन हम समझेंगे। तो टाइमलाइन को समझने से पहले इतना जाने कि sanity testing परफॉर्म कब होता है। तो After the completing of functional testing या कंप्लीशन ऑफ functionaltesting.
फंक्शनल टेस्टिंग जब कंप्लीट हो जाता है तब सैनिटी टेस्टिंग हमारा परफॉर्म किया जाता है। That means ऐसा नहीं हो सकता है कि फंक्शनल टेस्टिंग अभी चल रहा हो या अभी हुआ ही नहीं हो और सैनिटी टेस्टिंग हम परफॉर्म कर दें, ठीक है। या ऐसा नहीं हुआ हो कि फंक्शनल रिग्रेशन हुआ नहीं है, यूएटी हुआ नहीं है, प्रोडक्शन हम टेस्टिंग शुरू कर दें, ठीक है। याद रहे कभी भी ये फंक्शनल के बाद होता है, ठीक है। तो फंक्शनल कब होता है मैं टाइमलाइन में बताऊंगा आपको अभी, ठीक है। तो सैनिटी टेस्टिंग क्या है, फंक्शनल के बाद होता है and a new plans are added और some new codes are added और change in codes are done. तीनों बात, जो तीनों चीजें हैं अलग अलग स्टेटमेंट है कहने का, कोई प्लान में चेंज हो या कोई कोड नया ऐड हुआ हो, ठीक है, या कोड में बदलाव हुआ हो, तो हम वहां पे सैनिटी परफॉर्म करते हैं, ठीक है। किसी भी सॉफ्टवेयर के बिल्ड में कोड का चेंज होना, ऐड होना या अपडेट होना या जो भी रिमूव होना, वह हम सैनिटी परफॉर्म करते हैं। तो ऐसे केस में सैनिटी टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं कि जो निगेटिव इंपैक्ट है ना और misbehaviour of new codes with existing code, मतलब जो पहले से रखा गया उसके अंदर कोड है और हम नया कोड ऐड कर रहे हैं, तो दोनों का जो रिलेशन है कितना अच्छा है एक दूसरे से, ये चेक करने के लिए हम सैनिटी टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं। That means A B C एक ऑलरेडी कोड ऐड है किसी सॉफ्टवेयर में, already block A, block B, block C, ये कोड का ब्लॉक है जो ऐड है, और हम एक नया कोड ब्लॉक डी ऐड कर रहे हैं। तो ऐड करने के बाद इसका इंपैक्ट कैसे होगा, कैसे बिहेव करेगा एक दूसरे के साथ, चारों एक साथ बिहेव कैसे करेंगे और इसका इंपैक्ट कैसा होगा, वो चेक करने के लिए सैनिटी टेस्टिंग परफॉर्म की जाती है, ठीक है। मतलब किसी प्रोडक्ट को फुली स्टेबल बना देना, स्टेबल that means आगे टेस्टिंग के लिए रेडी है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, टाइमलाइन के बारे में जानेंगे कि जो टेस्टिंग का जो टाइमलाइन है वो क्या होता है, ठीक है। तो ये हमारा है डेवलपमेंट टीम, यहां हमारा सॉफ्टवेयर को डेवलप होना है, ठीक है। आप डायग्राम से समझे, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा। यहां पर हमारा सॉफ्टवेयर का डेवलप होना है। तो जब सॉफ्टवेयर जो डेवलप करते हैं डेवलपमेंट टीम, जब वो डेवलपमेंट शुरू करते हैं तो सॉफ्टवेयर को एक यूनिट में तैयार करते हैं, छोटे छोटे यूनिट्स में। तो जब भी वो एक यूनिट तैयार करते हैं उस पर वो परफॉर्म करते हैं, एक टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं, उसका नाम है यूटी, उसका नाम है यूनिट टेस्टिंग। ये पहला टेस्टिंग है जो डेवलपमेंट साइट से या डेवलपमेंट टीम से परफॉर्म किया जाता है। बहुत ही कम ही केस है कि कोई इस पे टेस्टर भी परफॉर्म इसको करते हैं, ठीक है। तो जब हमारा यूनिट टेस्टिंग पास हो जाता है, मतलब कई सारे यूनिट टेस्ट को पास कर लिया जाता है, तो सारे यूनिट टेस्टिंग को, मतलब सारे यूनिट्स को एक साथ इंटीग्रेट किया जाता है। जैसे कि मैंने बताया था, इंटीग्रेट का मतलब एक साथ सारे कोड को ज्वाइन करते हैं, और जब एक साथ सारे कोड को ज्वाइन कर लेते हैं तब डेवलपमेंट टीम क्या करती है, इंटीग्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म करती है, ये चेक करने के लिए कि जो मैंने हंड्रेड्स यूनिट्स एक साथ इंटीग्रेट किए थे, कंबाइंड किए थे, तो वो सही से चल रहा है कि नहीं एक साथ कंबाइंड होने के बाद। तो इंटीग्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म होता है। जब हमारा इंटीग्रेशन टेस्टिंग पास हो जाता है कि हाँ सक्सेसफुल पास हो गया है, ठीक है, तब वो आता है जो हमारा बिल्ड है, बिल्ड का मतलब जो सॉफ्टवेयर है वो आता है क्यू ए टीम को। तो डेवलपमेंट टीम क्या करती है, इसको पास कर देती है, ठीक है। किसको पास करती है? पास करती है क्यू ए टीम को, मतलब टेस्टर को। अब जो टेस्टर होते हैं उनको कहते हैं क्वालिटी एश्योरेंस टीम, ठीक है, क्यू ए टीम। वो क्या करते हैं, टेस्टर जो होते हैं, जो नया सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम की तरफ से आया है क्यू ए टीम को, मैं यहां लिख रहा हूं क्यू ए टीम, ठीक है, ये जो ग्रीन वाले हैं ये है Q A team, quality assurance team, ठीक है, भूलिएगा नहीं, ये क्यू ए टीम है, ये सारे टेस्टर्स मौजूद हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, जब भी कोई बिल्ड इन्हें रिसीव होता है डेवलपमेंट टीम की तरफ से, तो डेवलपमेंट टीम क्या कहता है या क्यू ए टीम का मैनेजर कि जो प्रोडक्ट तुम्हें मिला है सबसे पहले तुम उस पर स्मोक टेस्ट चलाओ। स्मोक टेस्ट यानी कि S for smoke, T for test, smoke testing perform किया जाता है सबसे पहले। क्यों किया जाता है कि स्मोक टेस्ट सॉफ्टवेयर की स्टेबिलिटी को चेक करने के लिए कि क्या ये बाकी इसके अलावा और भी टेस्टिंग परफॉर्म करने के लायक है या नहीं। That means मैं आपको बता रहा हूं, मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है जो डेवलपमेंट टीम से आया है और उस सॉफ्टवेयर का नाम है सैनिटी, सपोज। तो वो सॉफ्टवेयर आ गया है और मेरे टीम ने मेरे टीम ने कहा है कि उस पर स्मोक टेस्ट करना है। तो मैं स्मोक टेस्ट कैसे चलाऊंगा? मेरे पास सॉफ्टवेयर है, उसको ओपन करके चलाऊंगा। तो हम यहां ओपन करते हैं, ठीक है।
तो जैसे मैंने ओपन करा तो मेरा सॉफ्टवेयर खुल गया, ठीक है। तो जब ये सॉफ्टवेयर खुला तो that means ये लॉन्च हो गया। तो अगर ये सक्सेसफुल लॉन्च हो गया तो हम डेवलपमेंट टीम को मेल डालेंगे कि स्मोक टेस्ट पास, यानी कि जो स्मोक टेस्ट था, पहला हमारा टेस्ट था, वो पास हो गया, ठीक है, क्योंकि लॉन्च कर गया ये। तो अब इस पर फर्दर टेस्टिंग की जा सकती है, मतलब ये सारे बटन को चेक करेंगे बारी बारी से। हो सकता है कि हजारों बटन हो, सैकड़ों बटन हो, सौ पचास जो भी हो। ये बस एक मैंने डेमो बनाया आपको समझाने के लिए। फिर हम search bar, combo box, radio button, navigation bar सब कुछ करेंगे, चेक करेंगे। तो अगर हमारा ये सॉफ्टवेयर लॉन्च ही नहीं होता तो हम बाकी सब टेस्टिंग कैसे करते हैं? तो इसलिए डेवलपमेंट टीम कहती है कि आप इसको स्मोक टेस्ट चला के इसको टेस्ट कर लो कि ये सही से चल रहा है कि नहीं। तो जब हमारा स्मोक टेस्ट पास हो जाता है तब क्या करती है जो बाकी क्यू ए टीम होती है, मतलब स्मोक टेस्ट क्यू ए team का एक बंदा कोई भी चलाता है, तो जब स्मोक टेस्ट पास होता है तो जितने भी बंदे होते हैं उस टीम में दस बीस पंद्रह, वो क्या करते हैं उस सॉफ्टवेयर की प्रोडक्ट पे, that means ये जो सॉफ्टवेयर का प्रोडक्ट है इस पर परफॉर्म करते हैं फंक्शनल टेस्टिंग। क्या करते हैं? एफ टी, इस पे परफॉर्म करते हैं फंक्शनल टेस्टिंग। फंक्शनल टेस्टिंग चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, ठीक है। तो जब फंक्शनल टेस्टिंग यहां पर परफॉर्म हो जाता है ना बहुत सारे, तो हो सकता है कि इन केस कोई रिक्वायरमेंट आया हो कि क्लाइंट का डिमांड है कि वहां पे एक नया बटन एक्स्ट्रा चाह रहे हैं, इसी पोर्टल पे एक नया एक्स्ट्रा बटन चाह रहे हैं, या कोई भी एक बटन जो नया विंडो जिससे खुलेगा, ठीक है। तो फंक्शनल टेस्टिंग चल गया। अब डेवलपमेंट टीम क्या करेगी, जो हमारी डेवलपमेंट टीम है वो कोड के अंदर एक एक्स्ट्रा कोड ऐड करेगी, ठीक है। तो चलिए हम कोड के अंदर एक्स्ट्रा कोड ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहां से पहले कोड निकाल लेता हूं जो मैंने बनाया है, ठीक है। चलिए सपोज मैं डेवलपर हूं और मेरे पास एक रिक्वायरमेंट है क्लाइंट की तरफ से कि वो एक्स्ट्रा बटन चाहते हैं, तो मैं क्या करूंगा, कोड के अंदर चेंज करूंगा, ठीक है। ठीक है, मैंने क्या किया, कोड के अंदर कुछ चेंज कर दिया। अब वो जो कोड्स होंगे कुछ ऐसे चलेंगे जैसे क्लाइंट का रिक्वायरमेंट था, ठीक है।
आप देख सकते हैं, पहले मैं आ, करा के दिखा रहा हूं, यहां पे कोई चेंजेस अभी नहीं है, ठीक है, पर कोड चेंज हुए हैं तो वहां डेवलपमेंट टीम से फिर से इस एप्लीकेशन को स्टार्ट करना होगा। तो आप देखेंगे यहां पे एक बटन आ जाएगा, ठीक है, ये क्लाइंट का रिक्वायरमेंट था, ठीक है। तो आप देख रहे हैं यहां पर एक बटन आ गया है, ठीक है, यहां पे एक बटन आ गया है। तो अब क्या होगा, इसी कोड में चेंज हुए हैं, ठीक है। तो अब क्यू ए टीम क्या करेगी, फंक्शनल टेस्टिंग तो उसने परफॉर्म कर लिया है और हमारे पास कोड में चेंज भी है। तो अब क्या करेगी हमारी क्यू ए टीम, क्योंकि मैंने बताया था कि जो रिग्रेशन होता है यानी कि सैनिटी, जब भी कोड के अंदर मॉडिफिकेशन होता है तो हम उसको परफॉर्म करते हैं, राइट, ठीक है। तो फंक्शनल के बाद क्या करना है, R for regression, T for testing, regression testing, functional के बाद रिग्रेशन टेस्टिंग। तो रिग्रेशन टेस्टिंग क्या है कि जब भी कोड में मॉडिफिकेशन हो तो हम उसको टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो रिग्रेशन करना है या नहीं, मतलब हमारा जो नया प्रोडक्ट अभी आने वाला है उस पर रिग्रेशन करना है कि नहीं, तो वो रिग्रेशन करने से पहले हम एक बार सैनिटी चला के देखेंगे कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो रिग्रेशन के लायक है कि नहीं। तो यहां पर क्या करेगी Q A team, sanity testing करेगी, S for sanity, T for testing, ठीक है। यहां पर हमारी जो क्यू ए टीम है sanity testing करेगी। तो कैसे करेगी, यहां पर इसी कोड में नया कोड ऐड हुआ है तो ये बटन आया है। अब हम इस बटन को क्लिक करके देखेंगे ये क्या है, सर्जरी। जैसे कि एक ये डॉक्टर का ही पोर्टल है सपोज that, और ये एक सर्जरी है। तो डेवलपमेंट टीम क्या बोलेगी क्यू ए टीम से कि जो सर्जरी का जो नया बटन मैंने ऐड करा है ना पोर्टल पे, तुम उस पर टेस्टिंग करो, यानी कि रिग्रेशन टेस्टिंग करो, क्योंकि वो कोड नया ऐड हुआ है। तो अब क्या होगा, टेस्टिंग यहां भी परफॉर्म होगा और ये सर्जरी पर तो होगा ही, क्योंकि हो सकता है सर्जरी को ऐड करने के बाद ये काम ना करे। अब मेरी बात समझ रहे हैं, हो सकता है ये बटन काम कर रहा है पर ये नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने नया कोड में चेंज करा है। तो रिग्रेशन का मतलब क्या है, यहां भी परफॉर्मेंस होंगे, इस पोर्टल पे भी हर बटन को चेक किए जाएंगे ऐसे ऐसे करके, सही चल रहा है कि नहीं, वही टेस्ट केस से, और फिर नया होगा। तो ये जो सर्जरी वाला बटन है ना, रिग्रेशन को स्टार्ट करने से पहले sanity testing परफॉर्म करेंगे, इसको क्लिक करेंगे।
तो हमारा ये नया विंडो लॉन्च कर गया, मतलब खुल गया। तो आप देख सकते हैं ये नया हमारा बटन खुल गया, हेल्थ ऑफ अफ्रीका, और ये है हमारा सर्जरी पोर्टल, और इसमें कई सारे बटन्स हैं। तो हर एक बटन को चेक नहीं करेंगे अभी, ठीक है, क्योंकि हमें करनी है अभी सिर्फ रिग्रेशन। तो रिग्रेशन का मतलब ही होता है कि ये चलाकर देखना कि हमारा जो सॉरी सैनिटी सैनिटी का मतलब ये होता है कि अपने किसी भी सॉफ्टवेयर के बिल्ड को चलाकर देख लेना कि वो रिग्रेशन के लिए तैयार है कि नहीं, ठीक है, रिग्रेशन टेस्टिंग के लिए तैयार है कि नहीं। तो यहां पर जो परफॉर्मेंस हुआ, अभी आपने देखा कि मैंने इसको कट करा, ठीक है, फिर से हम लॉन्च करते हैं, ठीक है, हम यहां पर सैनिटी परफॉर्म करेंगे सिर्फ ये देखने के लिए कि ये बटन क्लिक करने से जो मेन नया पोर्टल, नया विंडो खुल रहा है कि नहीं। ये नया हमारा विंडो खुल गया, मतलब sanity testing हो गया हमारा, पास हो गया। अब इस पर फर्दर टेस्टिंग क्या करेंगे, फर्दर पूरा रिग्रेशन करेंगे इस पे, ठीक है। मतलब ये कोड चेंज हुए हैं, ये सारे कोड क्या हुए हैं, ऐड हुए हैं। किसमें ऐड हुए हैं, ये एग्जिस्टिंग विंडो पे। ये पीछे वाला जो विंडो है इसके साथ ये नया विंडो का कोड ऐड हुआ है। तो अब रिग्रेशन करेंगे हम दोनों पे। तो सैनिटी क्या था, बस हमने इस बटन को क्लिक करा और हमारा विंडो क्या हुआ, खुल गया, ठीक है। तो ये सैनिटी हमारा कंप्लीट हो गया। तो आप देख सकते हैं कैसे हमारा जो sanity testing था एक पार्टिकुलर पोर्टल को उसने टेस्ट करके दिखाया। तो अब क्या होगा, यहां टाइमलाइन में जब भी हमारा sanity testing पास हो जाएगा तब हम रिग्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म करेंगे, ठीक है। SmokeTesting में क्या था, जब भी हमारा स्मोक टेस्ट पास होता था तब हम फंक्शनल टेस्टिंग करते थे। यहां पर हमारा sanity testing पहले पास होगा तब जाके हम रिग्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो नेक्स्ट है कि why we need to perform sanity testing, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Sanity testing is a prudent, that means ये टाइम बचाता है, ठीक है, कॉस्ट यानी जो पैसा है उसकी भी बचत होती है, टीम की बचत होती है, टाइम की बचत होती है। उससे क्या फायदा है कि पहले ही केस में हमने सबसे बड़ा जो मेजर इशू था वो कैच कर लेना है। अगर हमारा वो विंडो खुलता ही नहीं, that means अगर हमने ये लॉन्च करा एप्लीकेशन, और हमने बटन क्लिक करा, पर ये हमारा क्लिक करने से कोई विंडो खुला ही नहीं, तो that mean sanity testing हमारा फेल हो गया। तो अब रिग्रेशन की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि सैनिटी टेस्टिंग जब फेल हो गया है तो रिग्रेशन क्यों करेंगे इस पर, क्योंकि हमारा विंडो तो काम कर नहीं रहा है। ठीक है, तो इससे क्या होगा, टीम का जो टाइम है, कॉस्ट है, वो सब क्या होगा, सेव हो जाएगा। ठीक है, ये इसका फायदा। Why we compare sanity testing to smoke testing, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। सैनिटी को स्मोक से क्यों कंपेयर करते हैं? तो कंपेयर इसलिए करते हैं क्योंकि जो स्मोक टेस्टिंग होता है ये करने के बाद हम फंक्शनल स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और सैनिटी टेस्टिंग करने के बाद हम रिग्रेशन स्टार्ट करते हैं, इसीलिए हम इसका कंपेयर स्मोक से करते हैं। That means measure functionality smoke भी करता है फंक्शनल के लिए और रिग्रेशन के लिए यहां पर सैनिटी करता है। ठीक है, फर्क इतना है कि ये ये अर्ली स्टेज में होता है और ये आफ्टर मॉडिफिकेशन होता है। ठीक है, तो इसीलिए हम इसका कंपेयर स्मोक से करते हैं। ठीक है, यहां कह रहा है when when start smoke testing to check the product is ready for functional testing और नॉट, और यहां पर क्या है, रिग्रेशन के लिए रेडी है कि नहीं, वही बात है, इसीलिए हम करते हैं इसका कंपेयर स्मोक और सैनिटी से। स्क्रिप्टिंग, सैनिटी टेस्टिंग क्या है, नॉन स्क्रिप्टिंग टेस्टिंग है, मतलब इसका कोई भी टेस्ट केस लिखा नहीं जाता है। ठीक है, क्योंकि इसके टेस्ट केस नहीं लिखे जाते हैं इसलिए इसको नॉन स्क्रिप्टिंग कहते हैं। ठीक है, और स्मोक क्या है, स्क्रिप्टिंग है। ठीक है, स्मोक का स्मोक टेस्टिंग जब हम करते हैं उसके टेस्ट केस लिखे जाते हैं। How to perform sanity testing, that means कब और कैसे हम इसको परफॉर्म करते हैं। इसका जो रिक्वायरमेंट है मेल के थ्रू आता है डेवलपमेंट टीम साइड से कि सैनिटी परफॉर्म करो, या टीम का जो मैनेजमेंट टीम है वो डिसाइड करती है हमें सैनिटी करनी है कि नहीं करनी है। बाय पी ओ सी वो भी कर सकता है, डेवलपमेंट टीम डिसाइड कर सकता है कि सैनिटी टेस्टिंग करना है कि नहीं। ठीक है, आपके टीम जो भी है, आपके टीम के कोई बंदे भी, और या आप खुद के डिसीजन से भी सैनिटी टेस्टिंग परफॉर्म कर सकते हैं। मतलब ये आपके ऊपर है, अगर आप सैनिटी टेस्टिंग करेंगे तो आपके कॉस्ट और मनी क्या होंगे, सेव होंगे, टाइम भी सेव होंगे। ठीक है, और कैसे करते हैं मैंने अब अभी आपको बताया भी है, फिर से एक बार और भी दिखा दूंगा करके। अब देखिए जो डिफरेंस है सैनिटी और रिग्रेशन में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो जो सैनिटी है ये काम क्या करता है, ये तो बस हम देखते हैं कि सैनिटी बहुत ही छोटे किसी फंक्शनैलिटी पे, ठीक है, सैनिटी क्या है, ये सैनिटी का जो है ये स्मॉल एरिया पे वर्क करता है, मतलब जैसे एक एप्लीकेशन लॉन्च हुआ वो चेक कर लेना, ठीक है। पर रिग्रेशन क्या है, रिग्रेशन के साथ क्या है, Deep functionality. Regression work on deep functionality, मतलब इसको बहुत अंदर तक चेक किया जाता है, ठीक है। बिफोर रिग्रेशन, सैनिटी क्या है, रिग्रेशन से पहले हम करते हैं, और रिग्रेशन क्या है, बेस्ड ऑन रिक्वायरमेंट, जैसा आपका रिक्वायरमेंट हो, मतलब आफ्टर सैनिटी, उसके बाद ही हम करते हैं, ठीक है। इसको सरफेस लेवल टेस्टिंग कहते हैं, सैनिटी को हम सरफेस लेवल टेस्टिंग कहते हैं, ठीक है। और इसको डीप लेवल टेस्टिंग कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर फ्यू फंक्शनैलिटी टेस्ट होते हैं, और रिग्रेशन के अंदर क्या होता है, कंप्लीट फंक्शनैलिटी टेस्ट किए जाते हैं। ये सब डिफरेंसेस हैं, ठीक है। आप देख भी सकते हैं, मैं सिर्फ समझा रहा हूं आपको। इसको मैनुअली परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। रिग्रेशन को दोनों तरीके से किया जाता है, ठीक है। Not test case require, इसमें क्या है, T C test case must require, ठीक है, समझ रहे हैं। तो ये हमारा क्या है, डिफरेंस। और भी डिफरेंस हो सकते हैं जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए, बस आपको समझाने के लिए कि सैनिटी टेस्टिंग के क्या डिफरेंसेस है रिग्रेशन से। एडवांटेज जो है, एडवांटेज सैनिटी क्या करता है, लॉट ऑफ टाइम सेव करता है, डॉक्यूमेंटेशन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है सैनिटी में, ठीक है। अनस्क्रिप्टेड होता है, इसलिए इसमें कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है। इसमें जो बीमारी है, डिफेक्ट, बहुत जल्दी पकड़ी पकड़ी जाती है, ठीक है। रिग्रेशन का टाइम बचा देना, कॉस्ट बचा देना, save team effort, no tool required, ठीक है। ये सैनिटी का एडवांटेज है। उसका डिसएडवांटेज क्या है, इसमें सिर्फ मेजर फंक्शनैलिटी को कैच करते हैं, इसमें जो डिजाइन स्ट्रक्चर्स हैं उसके लेवल तक हम नहीं पहुंच पाते, ठीक है। और क्या है, डेवलपमेंट को फिक्स करने में थोड़ी दिक्कत होती है सैनिटी में, थोड़ी सी।
हर डिफेक्ट को हम कैश नहीं कर सकते सैनिटी में, इसका डिसएडवांटेज है। Due to unscripted future reference are not available. अगर फ्यूचर में इसकी जरूरत पड़े कि sanity testing कैसे की गई है, क्या इशू थे, तो इसके रिकॉर्ड्स नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, इनके डिसएडवांटेज है। इसको सबसेट ऑफ रिग्रेशन क्यों कहते हैं? एक्चुअली क्या है, रिग्रेशन जो है इसके अंदर कई सारे रिग्रेशन टेस्टिंग के अंदर कई सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि unit reg, regression testing, sanity testing, ठीक है, P for partial, T for testing है, partial regression testing P R T E T C. तो क्या है रिग्रेशन जो है इसके अंदर कई सारे टेस्टिंग आ सकते हैं, कई टाइप के रिग्रेशन टेस्टिंग होते हैं, partial regression regression testing, sanity testing, unit regression testing, जो भी हो। तो सैनिटी उसी का एक छोटा सा पार्ट है, that means is called subset, इसलिए इसको सबसेट कहते हैं कि छोटा सा एक पार्ट है और वो काम क्या करता है कि बस एक छोटी फंक्शनैलिटी को चेक कर लेता है, हाँ सक्सेसफुल लॉन्च कर गया है, अब आप टीम इस पे काम कर सकती है। तो अब टीम क्या करेगी, हर एक बटन को चेक करेगी, ये हमारा रिग्रेशन है, बटन न्यू ऐड हुआ है, ये रिग्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म हो रहा है, मैंने रिग्रेशन किया, इसको चेक करा, let us know, इस पर चेक करा, जो भी विंडो खुला, जो भी कुछ भी, बहुत सारे फंक्शनैलिटी हो सकती है, ठीक है। तो ये है हमारा sanity testing का ओवरऑल पॉइंट्स, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया कि sanity testing क्या है और इसको कैसे परफॉर्म करते हैं। मैंने आपको बताया इस वीडियो में कि sanity testing परफॉर्म तभी करते हैं जब आपको आपके सॉफ्टवेयर के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन किया गया हो, ठीक है। और बस ओवरऑल सरफेस लेवल टेस्टिंग होती है चेक करने के लिए कि हाँ हमारा बिल्ड सही है, अब इस पर रिग्रेशन टेस्टिंग की जा सकती है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर कोई भी दिक्कत हो या कोई भी अलग आपके टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाह रहे हो बनाना तो आप वो मेरे कमेंट में डाल सकते हो, ठीक है। Have a nice day, जय हिंद।